तो we were to start with the principles of directing और हमने काफी मिक्स एंड मैच किया था कि ये हेनरी फेयोल साहब के काफी प्रिंसिपल से मिलते जुलते हैं, इजंट इट चिल्ड्रन? चलिए let's start. So the first is it requires communication. अगर आपको मोटिवेट भी करना है तो until unless you are able to communicate, will you be able to motivate your subordinate children? No. तो सबसे पहला प्रिंसिपल है इफेक्टिव डायरेक्टिंग तभी हो पाएगी जब फॉर्मल इनफॉर्मल कैसा भी ऑर्गेनाइजेशन हो, सुपीरियर का इंस्ट्रक्शन सबॉर्डिनेट की बुद्धि में जाए, और वो तभी जाएगा जब वो एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगे। गॉट इट क्लियर? तो write the first and foremost channel of directing, that is it requires communication. Without communication हम ना लीड कर पाएँगे, ना सुपरवाइज कर पाएँगे, ना मोटिवेट कर पाएँगे, कुछ नहीं कर पाएँगे, क्योंकि हम उनको कुछ बोल ही नहीं पाएँगे। तो communication is the prerequisite of the principles of directing children. Sir मान लीजिए गूँगा हो हमारा डायरेक्टर, कोई बात नहीं, वो भी लैंग्वेज आती है ना गूँगे बहरों वाली, ब्रेल लैंग्वेज होती है अंधों के लिए, क्या बोलते हैं, बाइनरी, बंदरी, अच्छा कुछ होगा भगवान जाने, I don't know, I don't know, परेशान मत होइए। तो कम्युनिकेशन का होना बहुत जरूरी है। Unity of command, same Henri Fayol साहब का प्रिंसिपल। यूनिटी ऑफ कमांड और यूनिटी ऑफ डायरेक्शन का मतलब आपको क्लियर होना चाहिए। एक हेड एक प्लान के तहत काम करे। फॉर एग्जाम्पल सर, मान लीजिए कि भाई प्रयागराज सिटी में 2025 में कुंभ मेला, महाकुंभ, व्हाटसएवर नेम वी गिव, ये लग रहा है। अब वहाँ का जो हेड इंचार्ज होगा, गॉट इट क्लियर, उसको हमने प्रयागराज कुंभ का भी काम दे दिया, इंडियन रेलवेज के भी वो ऑफिसर हैं, भारत संचार निगम लिमिटेड के भी वो ऑफिसर हैं। क्या वो कहीं पे भी काम ठीक से कर पाएँगे? Because multiple senior responsibilities have been given, तो वो काम ठीक से नहीं हो पाएगा। तो कौन सा प्रिंसिपल फ्लॉप हुआ? यूनिटी ऑफ डायरेक्शन नहीं, कमांड नहीं, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन।
कमांड।
एक हेड के पास एक प्लान होना चाहिए, हमने कितने दे दिए? तीन प्लान। सुंदर पिचाई साहब को बोला कि भाई गूगल पिक्सल पे भी आपको काम करना है, क्रोम 7 पे भी आपको काम करना है, और एक नया ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड की जगह फैंड्रॉइड बनाना उस पर भी काम करना है। क्या सुंदर पिचाई जी कहीं पे भी काम कर पाएँगे? अच्छा, नो, बिकॉज आपने एक हेड को कितने प्लान दे दिए? तीन दे दिए। तो ये डिफरेंट है, ये यहाँ पे नहीं है, क्योंकि यहाँ पे तो भाई खुद ही काम करना है। तो यूनिटी ऑफ कमांड आएगा डायरेक्टिंग का principle, where the subordinate in number instruction जो रिसीव करेगा अपने सुपीरियर से वो एक होना चाहिए। तो एक सुपीरियर 10 सबॉर्डिनेट को इंस्ट्रक्शन दे सकता है, बट एक सबॉर्डिनेट को 10 सुपीरियर से इंस्ट्रक्शन नहीं मिलने चाहिए। Understood the meaning of unity of command?
सर क्या होगा अगर मिल गया इंस्ट्रक्शन तो? भाई मान लीजिए कि आपने अपने चपरासी को एक्स इंस्ट्रक्शन दिया, मैंने वाई इंस्ट्रक्शन दिया, किसी ने जेड इंस्ट्रक्शन दिया, तीन तीन इंस्ट्रक्शन बेचारे को मिल गए, क्या एफिशिएंटली कोई भी काम कर पाएगा वो? बिल्कुल नहीं कर पाएगा। कभी कभी आपने देखा होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन हैंग कर जाता है, आपका कंप्यूटर, टैबलेट या लैपटॉप हैंग कर जाता है। हैंग करने का प्रॉब्लम क्या होता है? उसकी जो रैम की फंक्शनिंग है वो पगला जाती है। कैसे पगला जाएगी सर? उसकी हैसियत उतना संभालने की है ही नहीं। तो आपने ढेर सारे इंस्ट्रक्शन उसको एक टाइम पे दे दिए तो what will happen वो एक एक करके इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करेगा। तो आपने पहला इंस्ट्रक्शन दिया, उसी में उसको एग्जीक्यूट करने में ढाई मिनट लग गया, दूसरा तो अभी स्टार्ट ही नहीं हुआ और वो पगला गया है। अपने आप कभी कभी मोबाइल रिस्टार्ट भी होता है बात करते करते तो किस चीज़ की प्रॉब्लम आती है उसमें? यूनिटी ऑफ़ कमांड की। यूज़र मोबाइल के या कंप्यूटर के सीपीयू को जो इंस्ट्रक्शन दे रहा है, यूज़र इज़ द सुपीरियर और मोबाइल का सीपीयू जो है वो सबऑर्डिनेट है। ढेर सारे इंस्ट्रक्शन एक साथ दे डाले, what will happen? पगला जाएगा, दिमाग की दही हो जाएगी। समझ में आ गई बात? तो that is the problem of unity of command. खोपड़े में बात गई तो लिख दीजिए यूनिटी ऑफ़ कमांड और ब्रैकेट में लिख दीजिए refer Henri Fayol, same principle. Suitable direction technique, ये पुरानी डायरेक्शन टेक्निक्स हो गई बच्चों, आजकल थोड़ा अध्यात्म की तरफ़ डायरेक्शन चला गया है। सर मतलब मतलब ये है, पहले तो एम्प्लॉय को मोटिवेट करना था, हम उसकी सैलरी बढ़ा देते थे। पाँच साल लगातार वो हमारे ऑफ़िस में काम कर रहा है, एक प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी रखी, ऐसे सत्तर अस्सी इंप्लॉइज थे, सबको बुलाया, उनको भी, उनके घर वालों को भी और बाकी इंप्लॉइज को भी, और जिनको प्राइस देना था उनको सबके सामने long service award, five year, ten year, best performer वगैरह करके अवार्ड दे दिया और सबको बढ़िया चाय नाश्ता करा दिया, सब लोग खुश हो गए। तो they will feel motivated. काम करने की स्वतंत्रता दे दी, जो मन करे वो आप काम करिए, हमें सिर्फ़ ऑर्गेनाइजेशन की तरक्की चाहिए। इसके लिए मेरे पास एक रियल लाइफ केस स्टोरी है ऑटोनॉमी के ऊपर चलन। आपने सुना होगा इंडियन रेलवेज के बारे में, करेक्ट? कभी ई टिकट देखा हो तो उसमें लिखा होता है I R recovers only 57 percent of the cost of travel. तो हो सके तो कम से कम इस टिकट का प्रिंट आउट ना निकालें, एटलीस्ट आप कुछ पेपर सेव कर लेंगे। यस और नो? ये सबसे बड़ा झूठ है बच्चों। ये किसी जमाने में they use to recover seventy sorry fifty seven percent of the cost of travel. Covid के बाद तो इन्होंने हर तरीके के डिस्काउंट्स बंद कर दिए। पहले सीनियर सिटीजन में लेडीज़ को सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट था, जो सिक्सटी ईयर्स से ऊपर की लेडीज़ थी, जेंट्स को फोर्टी परसेंट, स्पोर्ट्स कोटे का डिस्काउंट, स्टूडेंट डिस्काउंट, ये वो सारे डिस्काउंट कट कर दिए। पार्लियामेंट के जो मिनिस्टर्स हैं, एमपीज, उनके पास कूपन्स होते हैं ट्रेन की टिकट के, उनको एज इट इज मिलते हैं।
बट बाकी सिविलियंस को कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलता। तो सबसे बड़ा झूठ तो ये है, पहले भी यही लिखते थे, सारा डिस्काउंट बंद कर दिए, तब भी लिखते हैं। Maximum train are being converted into Vande Bharat और राजधानी और वो कौन सी आती है colourful train Humsafar express. Got it Tejas भी है मान लीजिए, तेजस हम सफ़र है। मैक्सिमम ट्रेन में फ्लेक्सी फेयर चालू हो गया डायनेमिक प्राइसिंग आपको टिकट दिखाएगा एक हज़ार दो सौ चालीस, बुकिंग कराने जाएँगे चौदह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ का टिकट हो गया। तो ये सारी चीज़ें लिखने के बावजूद भी अगर उनको प्रॉफिट नहीं हो पा रहा, बेटर ये रेलवेज मेरे को दे मैं उनको प्रॉफिट दे दूँगा। तो बहुत जमाने पहले की बात है, लालू प्रसाद यादव जी का आपने नाम सुना होगा। ये थे इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट में रेलवे मिनिस्टर और इनकी मुलाकात हो गई सहारा श्री सुब्रत राय सहारा जी से, जिन्होंने इनको बोला, लालू प्रसाद जी, आप इंडियन रेलवेज हमको दे दीजिए और जितना रेवेन्यू आप एक्सपेक्ट करते हैं प्रॉफिट के साथ हम आपको दे देंगे। लालू प्रसाद यादव जी ने बोला, भाई, इतनी बड़ी मशीनरी हमारी, इतने ढेर सारे एम्प्लॉयज़ हैं, हम उनके थ्रू प्रॉफिट नहीं कमा पा रहे तो आप कैसे प्रॉफिट देंगे? They said कि आपके यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? Your organisation doesn't have autonomy आप मन मर्ज़ी से लोगों को ज़्यादा काम करने नहीं देते। आप टीटीज को टिकट कलेक्टिंग एजेंट्स होते हैं ट्रेन के अंदर काले कोट वाले, कुछ लोग उनको वकील समझ लेते हैं। कहते हैं, वकील साहब केस लड़ेंगे क्या हमारा? <laughs> समझ लेना पांडे जी। तो सो कॉल्ड अब इनके पास ऑटोनॉमी नहीं थी। और इनको पता था मैं टिकट कलेक्ट करूँ, ना करूँ, चलान काटूं, ना काटूं, मेरी सैलरी तो सेम रहेगी। तो लालू प्रसाद यादव जी ने senior district railway magistrate officers को कॉल किया और बोला कि भाई कुछ इस तरफ़ काम करिए ताकि टीटीज वगैरह की ऑटोनॉमी बढ़े। टीटी अंकल लोग क्या किया करते थे? विद ड्यू अपॉलोजीज अगर कोई टीटी है यहाँ पे तो। टीटी अंकल लोग क्या करते थे? डब्ल्यूटी किसी को पकड़ लिया। अब चलान कटेगा एक हज़ार का, पाँच सौ में सेटिंग करके पाँच सौ अपनी जेब में रख लेते थे। तो अल्टीमेटली ट्रैवल करने वाले ने ट्रैवल कर लिया और टीटी अंकल की भी जेब भर गई, चूना किसको लगा? इंडियन रेलवेज को। That's why it used to suffer loss तो लालू प्रसाद यादव जी को सुब्रत राय सहारा जी ने सिर्फ़ एक छोटी सी बात बताई कि भाई आप जो अपनी कॉस्ट कैलकुलेट करते हो वो इसी तरह से कैलकुलेट करते हो ना, एक थ्री टीयर के डिब्बे में चौसठ लोग बैठेंगे, पर पैसेंजर कॉस्ट क्या आएगी और उसी हिसाब से अपने टिकट का प्राइस डिसाइड करोगे। तो घाटा कैसे होता है आपको? घाटा ऐसे होता है कि आपकी ट्रेन तो ओवर क्राउडेड फुल रहती है, लोग विदाउट टिकट ट्रैवल करते हैं। तो कहते हैं उनके लिए तो हमने टीटी रखा है, टीटी पूरा चालान तो काटता ही नहीं, टीटी दस लोग का चालान काट लेगा, चालीस का पैसा अपनी जेब में रख लेगा। समझ में आ गया? टीटीज को ऑटोनॉमी दे दी गई। क्या ऑटोनॉमी दे दी गई? कि आप जितना ज़्यादा चालान काट के लाएँगे आपका प्रमोशन उसी के बेसिस पे होगा, प्रमोशन उसी के बेसिस पे होगा। तो अब टीटी अंकल अपनी जेब में 500 नहीं रखते, क्या करते हैं? चालान काटने पे ज़्यादा विश्वास रखते हैं। जितना ज़्यादा चालान कटेगा, जितनी ज़्यादा पेनल्टी वो रेलवे को दिलवाएँगे, उनका इंसेंटिव उतना ज़्यादा होगा। तो now railway is making super duper profit, बड़ी कमाई का ज़रिया है, क्योंकि बच्चों कमाई का ज़रिया ना होता ना तो जैसे एलआईसी को ये लोग बेच रहे हैं, वैसे भी इंडियन रेलवेज को भी they would have converted into a public company और उसके शेयर बना के हमको आपको बेच देते हैं। बट बढ़िया टनाटन प्रॉफिट वाली दुकान है उनकी, क्यों बेचे हम? गॉट it? चलिए तो लिख दीजिए सुटेबल टेक्निक, अंडरस्टूड एवरीबॉडी?
Understood children? तो लोगों की जरूरत के हिसाब से, उनके लेवल के हिसाब से, उनके एटीट्यूड के हिसाब से हम मोटिवेशनल टेक्निक फॉलो करते हैं। अब कोई सीईओ लेवल का पर्सन है, उसकी चाहत है कि मेरे को senior president of the company बना दिया जाए, और आप उससे कह रहे हैं सैलरी बढ़ा देंगे दस परसेंट, पोस्ट नहीं देंगे, काम करेगा वो? सैलरी तो ऑलरेडी उसको जो मिल रही है बहुत ज्यादा, उसको सैलरी की चिंता नहीं है। Now he और she is worried about post. तो स्टार्टिंग में एम्प्लॉय पैसे के लिए काम करता है, बाद में पैसे के लिए नहीं, सिर्फ पोजीशन एंड पावर के लिए काम करता है। लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? आपको भी कोई बोले भाई देश के प्रधानमंत्री बनोगे, तनख्वाह मिलेगी सिर्फ पचास हजार महीना, अरे हम पांच सौ रुपए महीने में बन जाएंगे, ऐसी क्या बात है। पोजीशन एंड पावर कितनी ज्यादा आपके पास आ जाएगी, salary doesn't matter at those places. Logic understood? चलो copy quickly. Harmony of objectives, इसका क्या मतलब होता है? Managers of the organisation should convince the employee कि भाई जहां भी आज ऑर्गेनाइजेशन तरक्की कर रहा है ये सिर्फ आपके कंट्रीब्यूशन और एफर्ट की वजह से है। सुबह शाम गधा घोड़ा उसको बोलते रहोगे तो एक दिन वो अपने आप को गधा मान ही लेगा और फिर वो आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अच्छा काम नहीं करेगा।
मान लो।
He would start become a minus item in BRS. समझ में आ गया? नेगेटिव काम करेगा। तो आपको एम्प्लॉइज को हमेशा ये हक जताना है या जताना है कि जितनी जरूरत आपको हमारी है उतनी जरूरत हमको भी आपकी है।
हमें आप
तो ना हम आपके ऊपर एहसान कर रहे हैं ना आप हमारे ऊपर एहसान कर रहे हो।
आप
You are working, you are doing good, it's for your betterment only. Accordingly you will be complimented with good amount of compensation. Logic समझ में आया? तो कभी-कभी एम्प्लॉइज होते हैं, मेरी बदौलत ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा हो गया, अब इनका रांची जाने का समय आ गया है, अब ये बकवास भौंकना चालू कर दिए हैं। क्या ऐसा किसी एम्प्लॉय को सोचना चाहिए? बिल्कुल नहीं। क्या ऐसा किसी एम्प्लॉयर को सोचना चाहिए कि मैं अगर इसको नौकरी से निकाल दूंगा तो ये बेचारा कल से खाना भी नहीं खा पाएगा? ऐसा कुछ है? नो। ऊपर वाले ने सबका टाइम टेबल लाइफ का सेट किया हुआ है। गॉट it clear? तो no employee so called should say in front of the employer कि हम ही हम है, बाकी सब, बाकी सबका तो तुम तो चीनी कम हो। And no employer should say हम ही हम हैं, बाकी तुम तो चीनी कम हो। तो किसी को भी चीनी कम और ज्यादा मानना नहीं चाहिए। सो, जितना अच्छा आप काम करेंगे उतना ज्यादा आपको रिवॉर्ड मिलेगा। This is the objective of the organisation, जिसको एम्प्लॉय अगर फुलफिल करता है तो एम्प्लॉयर उसको पैसे दे देगा। Logic understood, harmony of objective. तो क्या एम्प्लॉय कभी जॉब करे तो ऐसे बोले मैंने एहसान किया आपके ऊपर, ना करो प्रभु, बिल्कुल मत करो, नौकरी छोड़ के जाओ तुम, हम कल तुमसे बेटर एम्प्लॉय भर्ती कर लेंगे। तो आप भी कल को एम्प्लॉयर बनेंगे, मान लीजिए आप भी कल को एम्प्लॉय बनेंगे, तो ऐसे पटर पटर एम्प्लॉयर के सामने बकवास बिल्कुल मत करिएगा। Okay, copy this point clearly.
The next principle, follow through. Directing की बात करें ना हम लोग। Whatsoever work has been assigned to the employee, the director, the superiors would see to it that it is being done properly या नहीं देखेंगे? Would see to it. तो जैसे आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर को आपने अपना कष्ट बताया, उन्होंने डायग्नोस किया, प्रिस्क्रिप्शन दे दिया, दवाई दे दी और बोली एक हफ्ते बाद फिर आना। आप एक हफ्ते बाद फिर गए, डॉक्टर ने कहा आप तो काफी बीमारी ठीक हो गई है, अब पांच में से चार मेडिसिन कम कर दो, सिर्फ एक खाना और तीन दिन बाद फिर आना। डॉक्टर क्या कर रहा है? इक्कड़ दुक्कड़ खेल रहा है आपके साथ? नो, फॉलो अप कर रहा है। क्या कर रहा है? Follow up. ये सब नाटक डेंटिस्ट लोग ज्यादा करते हैं, ये नहीं कि एक ही साथ में पूरा मिर्च मसाला लगा के ठोक पीट के दांत बना दे। चार दिन बाद आइए, पंद्रह दिन बाद आइए, बीस दिन बाद आइए। अंडरस्टैंडिंग? तो वैसे सुपीरियर क्या करता है? चेक करता है कि जो काम मैंने दिया था अपने सबॉर्डिनेट को वो हो गया या अगर हो गया वेरी गुड, बढ़िया तरीके से किया, इंसेंटिव दे दीजिए।
नहीं हुआ है।
सही तर, सॉरी, सही तरीके से नहीं किया तो
तो भाई के लिए।
टुकड़े टुकड़े कर देंगे धर्मेंद्र की तरह, उसके बैंड बजा देंगे। ऑफर लीडरशिप, आपको याद होगा किसी जमाने में आपने पढ़ा था what children?
Decentralization.
Decentralisation. और इसी से कुछ कंफ्यूजिंग, मैं मिलता जुलता नहीं बोल सकता, क्या पढ़ा था?
Delegation.
Of authority.
Authority.
Are they exactly same? No, कुछ थोड़ा बहुत सिमिलैरिटी कभी कभी मिल जाती है, वरना नहीं।
No sir.
तो डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी का मतलब सुपीरियर अपनी अथॉरिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी और तीसरा Accountability किसको देगा?
Accountability.
सबऑर्डिनेट को। एकदम सिंपल सा एग्जांपल समझाता हूं, एकदम सिंपल। आपके घर में चुलबुल पांडे कौन है? पापा की मम्मी, दादी जी, मतलब समझ में आ गया। अब दादी जी जा रही हैं कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने और आएंगी लगभग एक महीने के बाद।
एक महीने बाद।
चलिए, खुश हुए सुन के? नहीं, कुछ नालायक बोलते हैं सर कोई भरोसा नहीं। एक महीने बाद दादी माँ वापस आएंगी और पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको देके गई हैं? मम्मी जी को, कि भाई पूरा बहू तुम्हें घर देखभाल करना है। मम्मी बहुत खुश, कल से मामा जी भी आएंगे, मौसी जी भी आएंगी, समझ में आ गया, किटी पार्टी भी होगी, आपकी बर्थडे पार्टी भी होगी। तो सो कॉल्ड ऐसे भी आते थे, ऐसी बात नहीं है। तो पूरे घर की जिम्मेदारी किसकी हो गई? मम्मी की। और कुछ मामा के दलिद्दर छोटे बच्चे चले आए और नालायक महंगी क्रॉकरी थी लाओ पाला की, तोड़ डाले। अब या तो मम्मी नई क्रॉकरी उसी तरह की लेके आए और या तो फिर देखा जाएगा भविष्य में क्या होना है, छोटा मुंह बड़ी बात, भगवान झूठ ना बोला है। समझ में आ गया? तो दादी जी के आने से पहले सारी चीजें वैसे ही सेटल अप करनी है। तो अल्टीमेटली दादी जी ने क्या किया?
डेलीगेशन। और पहले पूरे मोहल्ले में, पूरे खानदान में सबसे पूछ पांच ली, जिक्र कर ली कि मैं चली जाऊं, तो लोगों ने बोला हाँ चले जाइए, आपकी उम्र भी एक सौ अड़तीस साल हो गई है और अब आपको कितना जीना है। तो जब उन्होंने पूरे मोहल्ले में मोहल्लेबाजी की और कंसल्ट किया लोगों से, और लोगों ने कहा ठीक है चली जाइए, यात्रा कराइए कैलाश मानसरोवर वगैरह, तो this is called as what? Decentralisation. और जब सारी जिम्मेदारी मम्मी जी को सौंप दी उन्होंने, that is delegation. इतनी बात समझ में आ गई? तो वैसे ही सीनियर मैनेजर अपने जूनियर मैनेजर को जब अपना रोल दे के जाता है, भाई मैं दस दिन बाद आऊंगा, पांच दिन बाद आऊंगा, that is again called as what children? Delegation. समझ में आ गई बात? तो ये अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, हम लीडरशिप दे रहे हैं दूसरे को ताकि वो भी कल को हमारी तरह काम कर पाए। समझ में आ गई बात? तो offers leadership is somehow delegation of authority basically. तो आपसे एमसीक्यू में बच्चों पूछा जा सकता है, which principle of directing reflects delegation of authority? आप क्या लिखेंगे? डी तो कोई है ही नहीं, डी से कोई स्टार्ट ही नहीं हुआ। ऑफर्स लीडरशिप। समझ में आया? ये हेनरी फेयोल चाचू के प्रिंसिपल्स में था कि नहीं था? डिसेंट्रलाइजेशन तो था, डेलीगेशन था नहीं, सेंट्रलाइजेशन डेलीगेशन था, क्यों नहीं था सर? डेलीगेशन एप्लीकेशन है बेसिकली, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी था कि नहीं था? ऊपर ही था। तो अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो एप्लीकेशन है वो डेलीगेशन है। तो था हेनरी फेयोल के प्रिंसिपल में, सिर्फ साफ साफ लिखा नहीं था। जैसे आप नेम स्लिप खरीदने जाते हैं मार्केट से, कहते हैं गोंद लगी हुई देना, बाय डिफॉल्ट है भाई नेम स्लिप है तो गम उसमें लगी होगी। बट हमारे जमाने में जब हम प्रेप और वन में पढ़ा करते थे तब बच्चों इस तरह की नेम स्लिप नहीं आती थी, तब इंडिया में गम्ड शीट नहीं होती थी सर। फिर नॉर्मल पेपर की प्रिंट आउट होती थी, जैसे वो लीडर्स के और फ्रूट्स के पेजेस मिलते हैं, आजकल वो भी गम्ड मिलने लग गए, पहले वो भी वैसे नहीं आते थे। वो लेकर फिर हम लोग एक पैकेट वाली गम आती थी, उससे लई जिसको बोलते हैं, चावल से भी लोग बना लेते हैं उससे, उससे बना करती थी। समझ में आ गया? अब तो कंट्री बहुत एडवांस हो गई भाई। आने वाले टाइम में लोग जब ये ट्रांजिस्टर्स, चिप्स, चिप्स वो लेज वाला नहीं, हाँ जो चिप वाला चिप मोबाइल में लगता है, जब बहुत सस्ता हो जाएगा एलईडी पैनल डिस्प्ले, तो लोग अपनी कॉपी में वही लगाएंगे और फिर अपना फिंगरप्रिंट लगा देंगे और फोटो वगैरह सब डिस्प्ले रहेगी हमेशा कॉपी पे। कवर ही वैसा आया करेगा, कवर ही वैसा आएगा। पेन आ जाएंगे, जिस बच्चे का पेन चोरी हो जाते हैं पेन काफी स्कूलों में, पेन पे भी फिंगरप्रिंट होगा, जब आपका फिंगरप्रिंट तभी वो पेन चलेगा, नहीं तो चलेगा ही नहीं। चलिए, ऑब्वियस सी बात है, सस्ता तो जहर भी नहीं होता, महंगा तो होगा ही होगा, तभी तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी भाई। Application of informal organisation, informal में भी DIRECTING होता है, बट यहाँ पे DIRECTING की स्पीड फास्ट होती है और फॉर्मल में DIRECTING की स्पीड स्लो होगी। गॉट it clear? तो बस ये लिख दीजिए आप, application for informal organisation the speed is fast and for formal organisation the speed is slow.
Maximum individual contribution. So directing must help every individual in the organization to contribute maximum efforts और मिनिमम एफर्ट्स.
मैक्सिमम
एक आपने पढ़ा था subordination of individual interest towards general interest की अपनी चिंता ना करें, पूरे ऑर्गेनाइजेशन की फ़िक्र करें। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया। समझ में आ गया? चलिए। So please copy this point as well. अगला कंटेंट चिल्ड्रन लिख लीजिए। टुकुर टुकुर दाएँ बाएँ देखना, क्या बोलते हैं इसको? सुपरविजन। और आपको मैं एक जीता जाता एग्जांपल देता हूँ सुपरविजन का। जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं आपसे बीच बीच पूछ रहा था, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, please ask. That is also supervision. आपके घर में भी आपको चंद्रमा समझा जाता है और मम्मी ऑर्बिटर की तरह
चारों तरफ़।
घूमती रहती है आपके अगल बगल। आप पढ़ रहे हैं कि नौटंकी कर रहे हैं और बीच बीच में मैसेज भी ट्रांसमिट कर देती हैं चप्पल वगैरह के थ्रू। समझ में आ गया? कभी कभी उनका हाथ ही काम आ जाता है। कम्युनिकेशन होता है ट्रांसमीटर और ऑर्बिटर के लैंडर के बीच में। तो आप अपने आप को लैंडर समझ लें और मम्मी को ऑर्बिटर समझ लें और मम्मी की जो हरकतें हैं वो सुपरविजन हो गई। क्या हुआ?
ट्रांसमीटर कहाँ गया?
ट्रांसमीटर तो उसी लैंडर के अंदर लगा रहेगा, ऑर्बिटर के अंदर लगा रहेगा। चलिए, तो खोपड़े में बात गई, what is supervision. चलिए, तो बच्चों दो लाइन की डेफिनेशन लिख दीजिए, एकदम आसान सी है। Overseeing the work of the subordinate by the superior, observing the subordinates at work to see that what is according to the plan and policies is being done or not. Examination hall के अंदर टीचर इनविजिलेटर का काम करता है और पूरी क्लास में मंडराता रहता है, बच्चों को चिट निकालने का मौका मिल ही नहीं पा रहा। समझ में आया कि नहीं आया? तो इसका मतलब सुपरविजन इज गुड। कभी कभी ऐसा भी होता है कि टीचर ने देख लिया कोई बच्चा नकल मार रहा है, कह रहा है कोई बात नहीं, तुमसे मैं ढाई घंटे बाद समझूँगा। ढाई घंटे बाद उसको पकड़ लिया, कॉट चीटिंग और नई कॉपी दे दी। अब उसके बाद लिखने का भी समय नहीं बचा। इसका मतलब सुपरविजन इज गुड. समझ में आई बात या बिल्कुल भी नहीं आई बात? पक्का? तो घर में भी जो आपके पापा मम्मी आपके ऊपर ध्यान देते रहते हैं, बीच बीच में पूछते रहते हैं पढ़ाई ठीक से चल रही है एंड ऑल दैट, क्या होता है ये? सुपरविजन। ऑफिस में, फैक्ट्री के अंदर भी जो सुपीरियर्स मंडराते रहते हैं और देखते हैं काम ठीक से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, that is what supervision. Be quick to this. So supervision के भी कुछ फंक्शंस होते हैं। जब हम मंडराते रहेंगे तो हमें रेगुलर फीडबैक मिलता रहेगा। एम्प्लॉय थोड़ा सा गड़बड़ करेगा तो हमें बीच बीच में उसको सुधारने का मौका मिल जाएगा, हम उसको मोटिवेट करते रहेंगे। अगर लग रहा है कहीं रिसोर्सेज आर बीइंग वेस्टेड, तो सही तरीके से रिसोर्स को कैसे इस्तेमाल करना है उसका सही तरीका हम उसको बता देंगे, that is optimum utilization. Like in a classroom when you are writing some notes, doing some numerical, teacher corrects you, नहीं ये ऐसे नहीं होगा, ये ऐसे होगा। That is the act of what children?
सुपरविजन। इवन जब स्पोर्ट्स एक्टिविटीज हो रही हैं, आप बैडमिंटन खेलने जा रहे हैं, आपका कोच बीच बीच में आपको टोक रहा है कि ऐसे शॉट मारना है, शटल कॉक को ऐसे थ्रो करना है, तो what is that coach is doing children? He is doing supervision. Got it clear? Labour problems reduce होंगी क्योंकि बीच बीच में जो हमारे सुपीरियर्स होंगे वो वर्कर्स को मोटिवेट करेंगे ताकि वो जॉब अच्छे से करें, कोई उनकी प्रॉब्लम है तो हम ऐसा शेयर कर सकते हैं। प्रोडक्शन एक्सेस हो रहा है तो वी कैन कंट्रोल, और शॉर्ट हो रहा है तो we can control. And we'll see to it that all the people come to the organization on time, they do their work on time, meet the targets on time, they are in a disciplined way. Reporting, ये जो सुपीरियर होगा ये अपने सबॉर्डिनेट्स की सारी बातें अपने अपर मैनेजमेंट में देगा। अगर ऑपरेशनल लेवल पे काम कर रहा है तो मिडिल को देगा, और मिडिल में काम कर रहा है तो टॉप मैनेजमेंट को। So these are the activities that a supervisor is suppose to do as such. लिख दिया सबने पॉइंट्स? ऑल पॉइंट्स रिटन? चलो चलिए तो पहला स्टार्ट करते हैं। इसमें पॉइंट्स सो कॉल्ड हो सकता है ऊपर नीचे लिखे हो, not to worry. So inspire करता है सबॉर्डिनेट को हमारा सुपीरियर कि अच्छे से काम करोगे तो तुम्हें मॉनेटरी नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव्स भी मिलेंगे। अगर सुपरवाइजर ही ना हो, रोबोटिक्स चलाए, एआई चलाए, तो क्या एम्प्लॉय को देखने वाला कोई होगा? नो। एम्प्लॉय को अगर बच्चों देखने वाला कोई नहीं होगा तो हो सकता है उसकी गलती सुधारने वाला भी कोई ना हो, और जो मिस्टेक्स करता जा रहा है वो कंटिन्यूअसली करता जाएगा। कहावत है ना, practice makes the man perfect, ये बकवास कहावत है। आप अगर किसी चीज को गलत कर रहे हो और बार बार उसको गलत ही करते जा रहे हैं तो आप परफेक्ट हो जाएँगे? हाँ सर, गलती में। किसमें परफेक्ट होंगे?
हाँ तो सही है।
गलती। कहावत सही है, एप्लीकेशन गलत है। Practice makes the man perfect. आप गलत चीज की प्रैक्टिस करेंगे तो आप गलती में परफेक्ट होंगे, आप सही उसको कभी कर ही नहीं पाएँगे। ओके, तो इसलिए हमारे सुपीरियर का होना सबॉर्डिनेट के ऊपर बहुत जरूरी है। ओके, तो अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में सुपरविजन नहीं है तो समझ लीजिए that organisation is a child without parent, बर्बाद होने के सारे लक्षण और ग्रहण है उसके अंदर। समझ गए? Written all done, updated. चलिए, रेगुलर फीडबैक, बीच बीच में आप अपने सबॉर्डिनेट से व्यूज लेंगे, जो कुछ अच्छी बातें हो सकती हैं, जो कुछ इंप्रूवमेंट्स हो सकते हैं, जो बेटरमेंट हो सकता है ऑर्गेनाइजेशन का, आप उनसे फीडबैक लेके किसको पास ऑन करेंगे? अपर लेवल मैनेजमेंट को। Operational level will pass on to the ना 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 middle, and middle level will pass on to the operational level. हो पड़े में बात गई या नहीं? नहीं गई। समझ में आ गया? Clearly understood? So it acts as a link between the management and the workers. तो मिडिल लेवल पे अगर सुपरवाइजर है, सुपरवाइजर मिडिल लेवल पे ही होता है एक तरह से, तो वो टॉप लेवल और ऑपरेशनल लेवल को भी लिंक कर देता है। ऑपरेशनल लेवल पे अगर सुपरवाइजर है तो वो वर्कर और मिडिल लेवल को लिंक कर देगा। ओके, इंप्लीमेंट करता है प्लान एंड पॉलिसीज। कोई भी नई चीजें अगर सुपरवाइजर को बोली गई अभी तक छुट्टी का सिस्टम था कि पंद्रह दिन तक की छुट्टी कोई भी इंप्लॉय लेगा तो उसकी सैलरी नहीं कटेगी। अब ये बीस दिन हो गया तो employee will be motivated by having more holidays और डीमोटिवेटेड मोटिवेटेड ये पंद्रह दिन की छुट्टी पाँच दिन कर दी गई और सबका सैलरी पाँच परसेंट बढ़ा दिया गया। क्या होगा? मोटिवेशन एक तरफ़ फ़ायदा हो रहा है, एक तरफ़ नुकसान हो रहा है और एम्प्लॉयज़ को लग रहा है कि इसमें हमारा फ़ायदा ज़्यादा है। तो ये बातें कौन बताएगा लो लेवल को या ऑपरेशनल लेवल को या वर्कर्स के लेवल को? The supervisor basically कुछ सजेशंस होंगे वर्कर्स की समस्याएँ हैं वर्कर के घर में मान लीजिए किसी की डेथ हो गई, अब वर्कर पंद्रह दिन की छुट्टी मांग रहा है तो क्या सुपरवाइजर उसको फायर कर देगा? नो no, उसका कोई ऑल्टरनेटिव ढूंढेगा और पंद्रह दिन के लिए उसे छुट्टी पे भेज देगा। समझ में आई बात? Copy everybody done all optimum utilization of resources ये कैसे होगा? मैनेजमेंट में एक लॉजिक होता है बच्चों एमआईएस का व्हाट मंथली इनकम स्कीम मत समझ लेना। Management information systems what information systems daily के टारगेट्स फिक्स किए जाएँगे। थ्रू आउट द डे कितना टारगेट अचीव हो गया, ये देखा जाएगा। कुछ काम पेंडिंग बचा है तो इट will be seen और कुछ अगर एक्सेस हो गया तो it will be reported pending है तो कॉज क्या था करेक्शन किया जाएगा। एक्सेस क्यों हो गया? इसका मतलब ज़्यादा प्रोडक्शन हो रहा है तो कुछ दिन के लिए हो सकता है फैक्ट्री हम बंद कर दें। तो सर एम्प्लॉयज़ की तो मौज हो जाएगी। नहीं, मौज नहीं होगी, हम उनको कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम करा देंगे। उनको कोई योगा करा देंगे मेडिटेशन का लेक्चर करा देंगे उनका। ऑफ़िस तो डेली उनको बुलाना ही बुलाना है। खून तो पीना ही पीना उनका। समझ में आ गई बात? पक्का? कुछ भी ना हो, क्रिकेट मैच करा दीजिए, बास्केटबॉल मैच करा दीजिए, गिल्ली डंडा खिला दीजिए, पहिया चलवा दीजिए, पिकनिक पे ले जाइए उनको। समझ में आ गया? ताकि वो हैप्पी फील करे basically. Copy fast so let's continue further. Reduce labour problems. Supervisor बीच बीच में समस्याओं का समाधान करता रहेगा अपने सबॉर्डिनेट्स का। तो सबॉर्डिनेट्स के कोई ग्रीवियंसेस हैं, किसी को एडवांस चाहिए, घर में बेटी की शादी है, सर घर में कैसे शादी होगी? अरे मतलब बोलते हैं ना घर में शादी पड़ी है, बैंक्वेट हॉल, हाँ बैंक्वेट हॉल में तो बोला ऐसे ही जाता है।
घर ही होगी और तो बाहर से जा करेंगे। शादी तो घर ही की रहेगी ना।
हाँ घर की शादी है तो लोग घर में शादी है, घर में क्या शादी होगी? घर तो आपका टू बी का फ्लैट है, वहाँ कैसे शादी करेंगे?
घर की
अरे मतलब घर के मेंबर की शादी है, तो भाई एडवांस पैसा चाहिए, दो महीने की सैलरी चाहिए वगैरह वगैरह।
घर की।
तो सबॉर्डिनेट सीधे पहुँच तो जाएगा नहीं मुकेश अंबानी के पास, तो he will get in touch through the help of the superior. Superior उसका सुपरवाइजर होगा, कोई भी समस्या होगी तो वहाँ से रिजॉल्व हो जाएगी। समझ गए बात को? चलो अंडरस्टूड, अपडेट कर दीजिए इस पॉइंट। चलिए कंट्रोल ये क्या हुआ? टीवी क्यों पहन लिया इसने? The supervisor will see to it अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया था। या तो हमारा आउटपुट पेंडिंग होगा, या तो एक्सेस होगा। तो वील सी टू it कि अगर पेंडिंग है तो क्यों है और एक्सेस है तो क्यों है। तो जो हमारा टाइम शेड्यूल जितने यूनिट्स प्रोड्यूस करने का है प्रोडक्शन एग्जैक्ट उतना ही होना चाहिए। ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे तो मार्केट में सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी प्राइस will go down come produce करेंगे तो मार्केट में डिमांड ज़्यादा रहेगी इन्फ्लेशन हो जाएगा। तो प्रॉफिट थोड़ा ही कमा पाएँगे, बहुत ज़्यादा कमा नहीं पाएँगे। एग्जिस्टिंग यूनिट्स तो महँगे में बिक जाएँगी बट उसके बाद तो यूनिट ही नहीं है हमारे पास। तो neither we should produce less nor we should produce more आपने एक चैप्टर पढ़ा था बच्चों, जहाँ पे हम एक एक्चुअल परफॉर्मेंस होता था और एक सो कॉल्ड प्लान्ड होता था, फिर उसको कंपेयर करते थे डिविएशंस थे।
Excess.
अगर नजरअंदाज करने वाली बात है तो इसके बोला जाता था मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन और अगर नजरअंदाज नहीं करना तो उसको बोलते थे क्रिटिकल पाथ कंट्रोल चाय बन रही है घर में, चीनी थोड़ी ज़्यादा बढ़ गई। अरे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। मम्मी ने ज्वेलरी आज पहननी है वेडिंग में जाने के लिए और दो जोड़ी टॉप्स खो गया, अरे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको नहीं पड़ता उनको पड़ता है, तो पूरे घर में ढूंढाई चालू हो जाएगी। It is what critical path control. कौन सा चैप्टर था याद है लोगों को? कंट्रोलिंग में आपने ये बातें शायद पढ़ी थी, याद आया? स्टैंडर्ड आपको देखना था कितना फिक्स किया आपने, एक्चुअल परफॉर्मेंस कितना हुआ, डिविएशन निकालते थे, याद आ गया? वेरी गुड। तो ये प्रिंसिपल वहाँ पे काम कर जाएगा। गॉट it? चलिए, control understood. And next is, ये कंट्रोल लिख गया बच्चों, गलती से होना चाहिए था इस पे टू मेंटेन डिसिप्लिन बेसिकली, ताकि हमारा एम्प्लॉय रेगुलरली काम पे आए। अगर कोई जानबूझ के लेट आ रहा है तो उसके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी और उसको सफिशिएंट पनिशमेंट दी जाएगी, और अगर वो काम अच्छा कर रहा है तो हम उसको रिवॉर्ड भी दे देंगे। दोनों ही बातें चलेंगी। समझ गए इन बातों को? रिपोर्टिंग का मतलब चुगली करना? नो। सुपीरियर बताएगा टॉप मैनेजमेंट को, मिडिल मैनेजमेंट को कि हमको आपने जो काम दिया था हमने लोगों से करवाया एंड जो कॉस्ट बोली थी उसी कॉस्ट में काम हुआ, जो क्वालिटी बोली थी आउटपुट की सेम क्वालिटी मिल रही है, ना ज्यादा ना कम। और ये डेली और वीकली बेसिस पे चलता है। It depends कि आपका बिजनेस किस तरह का है। कहीं पे ऑल्टरनेट डेज प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्शन बढ़ता है तो डेली फैक्ट्री चलती है, और बढ़ेगा तो दो और तीन शिफ्ट फैक्ट्री चलेगी। It depends basically. समझ में आ गई बच्चों बात? चलिए तो अगले लेक्चर में हम मोटिवेशन करेंगे। I hope so सबने वाला पॉइंट लिख लिया होगा। समझ में आ गया? समझ में आ गया? सुंदर पिचाई जी का नाम सुना बच्चों? डे वन से तो वो सीईओ थे नहीं गूगल के, तो उन्होंने क्रोम जो इन्वेंशन था वो उन्हीं को था। पहले इंटरनेट एक्सप्लोरर चलता था माइक्रोसॉफ्ट का, बट उसके बाद उन्होंने बेटर सर्च इंजन बना दिया, कुछ अच्छा एल्गोरिदम उसके अंदर ऐड कर दिया। तो इसके लिए उनको नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव और मॉनेटरी इंसेंटिव दोनों दिया गया, सैलरी भी बढ़ा दी गई और उनको सीनियर प्रोग्रामर की पोस्ट से उठा के सीधे सीईओ बना दिया गया। समझ गए?
चलिए, रिपोर्टिंग इज अंडरस्टूड। तो कैसे उनको सीईओ बनाया गया? जो उनका सुपरवाइजर था उसने टॉप मैनेजमेंट को रिपोर्ट किया कि लड़का बहुत अच्छा है, दूसरी कंपनीज की नजर इसके ऊपर लगी हुई है, भाग गया तो धंधा चौपट हो जाएगा, तो इट इज बेटर कि इसको पैसे भी दे दो और इसको थोड़ा सा प्रमोट कर दो। That is the benefit of reporting to the so called senior management, top management, for the subordinate who is working, जिसकी रिपोर्ट दी जा रही है। ओके, चलिए, तो मोटिवेशन चिल्ला चिल्ला के नहीं होता है, अगली लेक्चर में इसको हम स्टार्ट करेंगे।